इसमें 100 questions है जल्दी जल्दी से आपने answer करने है इसके और बिल्कुल चुपचाप से अपना answer करते जाना है बाकी लोग जो लोग अभी तक class में नहीं आये हैं वो लोग जो है वो फिर recorded इसकी देख लेंगे ठीक है तो जितने भी questions हमारे से आज होते हैं उतने हम करेंगे और उ लाइप बोल है उसके जरीए ही ठीक है तो चलिए आपकी screen पर पहला प्रशन है देखिए केशव को कभी रिदय नहीं मिला था यह कथन इस आलोजक का है बहुत ही साधारण सा प्रशन है देखना यह और यह ऐसे प्रशन आपको गलत नहीं करने है इजी question है चलिए देखते ह है कितने लोग इसको ठीक करते हैं कोई भी अपना माई कॉन नहीं करेगा और कोई भी चैट सक्षन में इसका अंसर नहीं देगा बिल्कुल सिंपली अपना काम करते रहिए और आंसर कीजिए आपके पास option है अचारे राम चंदर शुक्ल, डॉक्टर बच्चन सिंग, डॉक को कवी रिदे नहीं मिला था, चार सेकिंड बचते हैं आपके पास केवल, चलिए देखते हैं, किन-किन लोगों ने इसको ठीक किया है, मोनिका राना, नीशा, पूजा, सबसे पहले इन तिन लोगों ने आंसर किया है, उसके बाद रोशना, चंपा, नीता, मीरा, जागता, बहुत अच्छे, बाकि लोग भी इसका अंसर कीजिए, जो लोग नहीं कर रहे हैं, वो लोग भी इसमें पाटिस्पेशन कीजिए, तभी बात बनेगी देखिए, ये प्रसिर कथन है, अचारे रामचंदर शुकल जी का केशवदास के संदर्भ में कभी रिदे क्यों नहीं बोला था और इसकी आलहर पर ये कहते हैं कि इनको कभी भी देखिए, नहीं बोला था, बहुत सारी संदर्भ में करके रही हैं, इसके लावा एक और संदर्भ में इनको मिलती है, कि ये वोड के कभी हैं, ये भी इसको कहा गया था, और ये आगे प्रशन हमने रखा है, कि कि इसने कहा था इसलिए भी हम इसको नहीं बताएंगे ठीक है आगे जानेंगे बाकी यहां पर पितंबर्दत बड़त्वाल भी रहा है इन्होंने इसकी एक रचना रही है राम चंद्रिका उसको कहा था चंदों का अजाइब घर स्वरी राम सुरुप चत्रुवेदी ने कहा थ इसको चंदों का आजाइब घर किस ने बोला था राम सुरुप तरुप चत्रुवेदी ने और ये थो वॉल्ड फिमर्परिशन है ही है ठीक है चलिए अगला परस्शन देखते हैłe जब्टे प्रिती शां पहों कि नहीं पंक्ति इसकी है चलिए यह प्रिशन तोड़ा अब आपके लिए मुश्किल हो सकता है लेकिन उत्रा भी ज्यादा मुश्किल नहीं है कि आप इसको नहीं कर सकते हैं चलिए देखते हैं कौन-कौन लोग इसको ठीक करते हैं और अगर आपने बारीकी से प्रीविए से पेपर देखे होंगे जो मैंने आपको पहले भी बोला कौन-कौन से पूराने पेपर आपको देखने हैं उन्हीं के आधार पर आपको प्रशन बनता है देखना उनमें से ही एक पूराने पेपर से यह प्रशन रखा गया था अब देखते हैं कि कितने लोग इसको ठीक करते हैं सभी लोगों ने अटेंप्ट करना देखना इसमें किसी भी प्रकार की negative marking नहीं है, live class है, तो इसमें negative marking का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता, ठीक है, तो चलिए देखते हैं कितने लोग इसको ठीक करते हैं, जब ते प्रीती, शाम, ते कीन ही, नामकपंग्ती के रचाईता जो हैं वो कौन रहे हैं, ठीक है, सबसे पहले जो आंसरा है, पूजा का, फिर ममता का, फिर सेवती, बहुत अच्छे, बाकी लोगों ने इसका अंसर थोड़ा सा गलत कर दिया, जिन जिन लोगों ने ठीक किया है, वो अच्छी बात है, जिनका गलत हुआ है, वो इसको, फिर से देखिए, यह जो पंक्तिया रेकी, यह है, परमानेंद दास की, परमानेंद दास जो रहे हैं, यह हैं, आपके अश्च्छाप के कवी हैं, देखना यह और अश्च्छाप के कवी हैं, देखना यह और अश्च्छाप के कवी हैं, आपको ध्यान रखना है, कि किसके यह शिश्य रहे है ठीक है यह रहे आपके जो देखना वलब अचारे के शिश्य, अच्छाप में वलब अचारे और विठ्छलना ते उन दोनों की शिश्य हैना, चार चार वो भी आपको ध्यान में रखना है और परमनन दास जो रहे हैं ये जो हैं इस परकार के लेकन के लिए जाने जाते हैं, ये बात भी आपको ध्यान में रखनी है, और बालमनों की ज्यान से सम्मधित जो आपकी पद हैं, सूरदास के बाद अगर किसी ने लिखे हैं देखना श्चापी कभी ने तो परमनन दास को ही माना जाता है, ये बात ध्यान रखिए, और वाकी यहाँ पर सूरदास, नंद दा और रस्खान, इनकी पंक्तियां भी आप साथ साथ देखते जाना है, आप लोगों को, यहाँ पर देखी जो परमनन दास हैं, और नंद दास हैं, मैंने पहले ही बोला कि इनकी पंक्तियां उतनी जादत नहीं है, लेकिन जो जो पंक्तियां हैं, कुछ ये पंक्तियां, वो ह को पूछी जाए देखना आपको जो है बाट जो से भी पढ़नी है और बाटी जो पंगती आए मोटे-मोटे दौर पर उनको भी पढ़ते जाना है ठीक है नेक्स्ट कॉश्चन आता है राम रक्षा स्टोत्र के रचेटा कौन है यह प्रशन बहुत बात पूछा गया है एच् ठीक है इसको देखिएगा आप एक पार जो राम रक्षा स्टोत्र है इसके रचाईता कौन रहे हैं ठीक है यह ध्यान रखता है बहुत ही असान सरल और सपार्ट सा कॉश्चन ऐसे ही प्रशन रहेंगे आपको PGT कमिशन में बिल्कुल डायरेक्ट कॉश्चन आते हैं जाद पूजा नीता ममता बहुत अच्छे सबने बहुत जल्दी इसका जवाब दे दिया है एक सेकिंड में कर लिया सबने बाकियों ने थोड़ा सा टाइम लगा लिया इसमें चलिए कोई बात नहीं बहुत सारे लोगों ने इसको ठीक किया देखना कुछ लोग है जो इसको गलत पूचि जाती है रामानंद के बारे में आपको सब चीज़ें याद रखनी है देखना कि इन्हों ने ज्याद पात का खंडन सबसे पहले किया था और भक्ती के मार्ग सभी जाती के लोगों के लिए जो है इन्हों ने खोले थे ये भी उनकी मतपुन बाध है और उत्री भा अगला प्रशन देखते हैं और जीतने भी नाम यहां पर रहें देखना और यह जो चिर्पुट नाम है इनको भी साथ साथ में पढ़ते रहें इनसे समनादित कुछ मत्रपुन्तत्य हैं आपको जानना है नेक्स कुशन आता है रामिरा शर्मा ने तुल्सी को निवन में से और इधर उधर आंजर ना करें रामिरा शर्मा ने तुल्सी को निवन में से कौन सी संग्या जो है वो भरदान की है यह आपको बचाना है बहुती मत्रपुन्त है यह भी प्रशन यहां पर जितने भी यह नाम लिखे हैं देखना ऑप्शन में इन सभी नहीं जो आपके गो इस टेस्ट को अच्छे से देख लें और उसमें थोड़े से अलग प्रशनत है वो आपको प्यारियां हो जाएंगी उसके लिए भी तो उसको भी साथ साथ में आपको देखते रहना है आगे बविश्यम हम उसको करेंगे कभी बीच में डिसकस अगर दैंग निलता है तो ठ को 50% लोग इसका अंसर गलत दे रहे हैं और बहुत साथ लोग इस टुप्ती कर रहे हैं यहां पर मानस का हन समरितलाल नागर ने कहा था यह बात आपको ध्यान रख लेनी है समार्ट वैशनव इसको शुकल ने बोला यह भी प्रशन इंपॉर्टन है देखना समार्ट वैश डॉक्टर बच्चन सिंग ने यह बात याद रखेगा मानस का हनस नाम से अमरितलाल नागर ने उपन्यास भी लिखा था वो भी आपको ध्यान में रख लेना है ठीक है चलिए आगे देखते हैं इसके बाद अगला प्रशन आता है हिंदी बढ़ माला के एक-एक अक्षर को लेकर के जो सिध्धान्त प्रस्तुत किये गए हैं देखना वो किस ग्रंट में किये गए हैं बहुत ही इजी क्वशन है यह देखते हैं कितने लोग इसको ठीक है और यह प्रशन बहुत बार पेपर में पूछा जा चुका है पहले भी ठीक है तो इसको एक बार आप करेंगे और जो लोग गलत करेगा वह अभी बहुत पीछे है मतलों फिर बाद में यह मत कहना कि हमसे जो है गलती से हो गया था गलती नहीं होनी चाहिए इसमें गलती करेंगे तो फिर नहीं बनेगी बात निशा अनन्या पूजा सेवती बहुत अच्छे तीन चार लोग अख्रावट यहीं से याद रखेना एक खर से अक्षर से याद रखेना ऑख्रावट ठीक है और बहुत ही सिंपल से चीज है देखना इसको यादilate ने की मैंने पहले भी बताया था कि इसको आप ऐसेए करके ही याद रखेंगे अख्रावट क्योँ है यह किसकी रचना है य लिक मुहमद जाई सीकी हैं जिनको शुक्ल ने मानेता प्रदान की थी तो ये अकरावट और आखरी कलाम है इसके अलावा इसने पदमावत को भी माना था कि ये रचना भी ये जाई सीकी रही है शुक्ल के अनुसारी ये तीन ही है देखना कनहावत और चितररेखा ये अन्य भी जरूर देखना है एक बात तब आपको ये question याद रहेंगे और ये बहुत famous question है और बार बार पूछा भी जाता है अब यहाँ पर आता है देखना कि सेनपती जो रहे हैं जो रिति सिद्ध कावेधारा के कवी रहे लेकिन ये भक्ति काल के अंतरगत भी आते हैं इनका जो प्रिय अलंकार है वो किसे माना जाता है ये वाला प्रशन आपको ठीक करना है देखते हैं कितने लोग ये ठीक करेंगे सेनपती को रिति काली वाड़्जवार्ट के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इसने प्रकृती चित्रम से समंदित जो ग्रंथ है वो लिखे थे ठीक आपको कोशिश करनी है कि 100% उसमें ठीक करें आप बाकी जो अन्य बाते रहेंगी वो फिर बात की है चलिए देखते हैं सेनपती इतना जरूर याद रख लेना कि अचारे रामचंद शुकल ने इसको भक्तिकालिन फुर्टल धारामिस्थान दिया था यहां पर भी नीशा आपको बताना है कि कौन सा इसमें असंगत है असान प्रशन इतने असान प्रशन नहीं मिलेंगे और प्रक्तिकाल में हमने इसको पहले ही पढ़ लिया था देखना असंगत युगम आपको बताना है एक तरफ जो आपके संपरदाय दिये हुए हैं देखना दूसी तरफ जो है उसके प्रवर्टक दिये हुए हैं यह असंगत का मतला हुआ गलत युगम आपको बताना है ऐसे प्रशन वैसे आज तक तो नहीं पूछे गया है वैसे आपको PGT में लेकिन फिर भी पूछा जा सकता है देखना ऐसे प्रशन आते हैं UGC नेट में कि कौन सा युगम संगत है कौन सा असंगत है नीता ने सबसे पह पर आएं ममता शर्मा पीसे नमर पर रहे यहां पर चार लोगों का अंसर गलत हुआ है बी की तरह बहुत है लोगों सतनामी तो जग जीवन का ही था ठीक है याल रखेगा इसको सतनामी जग जीवन का ही रहा उदासी संपरदाय के प्रवर्तक श्रीचंद रहे विश्नुई संपरदाय जो है यह बाबालाल का नहीं था बाबालाल का था बाबालाली पंथ जबकि इसने जो विश्नुई संपरदाय चलाया देखना यह चलाया आपका जम्भनात ने यह नाम आपको याल रख लेना है जम्भनात इन है जांबो जी के नाम से भी जाना जाता है ठीक है ये बात आपको ध्यान में रखना है, विश्नुई संपर्दाय, ठीक है, सादो संपर्दाय वीरभान का, ये आपके मुख्य संपर्दाय हैं, और इन सभी संपर्दायों का समंद भक्ति की किस दारा से हैं, ये प्रशन आपके लिए है, चल दिए, कौन बताएगा इसको, जित पूजा हमारे कास जादा है, इस वेच में दो तीन हैं, संपर्दाय से सर, आप लोगों की अवाज नहीं आ रही है इसमें, ये यह नहीं, मुझे आप लोगों के अवाज नहीं आ रही है, आपके माईक तो मुझे आन होते दिख रहे हैं, आ रही है सर, इसमें मुझे फिर आवाज नहीं आ रही है आप रोगों की, पता नहीं क्यों ऐसा उड़ा है, चलिए कोई बात नहीं, आप चैट सक्षन में आंसर दे सकते हैं, है ना, इसका आंसर लिख के बता दीजिए, यह जितने भी संपरदाय रहे हैं, भक्ति कालती कावेदारा से संबंदेत माने जाते हैं, यह संपरदाय, हाँ, संथ कावेदारा से, याद रख लेना, important question है, पूछा जा सकता है, चलिए आगे देखते हैं, इसके बाद अगला प्रशन है, हिंदी में विशुद रूप से नीती कावे की रचना सरप्रत्थम किस ने की, हिं इसको एक बाद देखिए, छलिए, देखते हैं, कितने लोग ठिक करेंगे, इसको नेती कावे बटिकाले, जो गौन साहित्य है देखना, वहां से यह प्रशन है, आपने से जटी, प्रशन है, जाबाज, जाबाज, निति कावे की रचना, पहले पहल बक्तिकाल में किसने की? इसमें दो नाम हैं, पूजा और शिल्फा, बाकी लोग इसमें कुछ गरवड कर गए हैं. पदम नाब, डूंगर बावनी, इस तरीके से एक रचनी दखी है इसकी देखना, डूंगर बावनी इस नाम से है, उसको देखेगा, आपको यह मिलेगा, अक्तिकारी गौण साहित्य में, यह वला प्रशन वहां से आप इसको देखिए. ठीक है, मुबारक जो रहे हैं देखना, यह किस परकार की रचनकार हैं, यह आप याद रखेंगे कि इनकी दो रचना हैं, अलक्षतक और तिलक्षतक और यह नीती परक नहीं, बलकि जो रीती परक कभी हैं, वैसे आते हैं, जान कभी भी जो है, रीती परक की कभी रहें, ज रामकता संबंदी हिंदी का प्रत्थम कावे किसे माना जाता है इसको भी आप एक पार देख लीजिए अब रामकता से संबंदी हिंदी का प्रत्थम ग्रंथ है वो कौन सा है एक बार इसको कीजिए लेखते हैं कि इतने लोग इसको ठीक करते हैं बहुती easy question है, ऐसे असान question गलत नहीं करने हैं आपको, अगर इन प्रशनों को गलत कर देंगे, तो फिर जो है, गड़बड़ हो सकती है देखना, और गड़बड़ होनी नहीं चाहिए वैसे, शावाज, कितने लोग करेंगे इसको ठीक, अभी पता चल जाएगा, रामकथा से संबन्धित हिंदी का प्रत्थम कावविब्रम था, शावाज, पूजा, सुमन, अनन्या, एंचंपा, के बल चार लोगों ने ठीकिया, इसको बाकी लोग, नौ लोग पॉम्चरियू कर रहे हैं, पॉम्चरियू जो है, ये ब्रज भाषा में था, हिंदी भाषा म लेकिन हिंदी में थी रमाइन का था, जो विश्णु दास की ये देखना, इसे प्रत्थम प्रबंद कावविब्र माना जाता है, ठीक है, इसको याद रखिए, इंपॉर्टेंट नाम है ये, रामचरित मानस तो बाद में आया, ये प्रसिद राम कावविब्रंद माना जा ही है, वो है साके, ठीक है, ध्यान रख लेना, भरत मिलाप जो है, ये भी रचना रही है, इश्वर्दास की, हलांकि रामभक्ती से समंदित ही रही है, ये भी आप जरूर देखें इसको, ठीक है, चलिए आगे देखते हैं, मरिया कब ही, अच्छा, ये जो भरत मिलाप रच हैंगी चोटी, पंक्ती के रचनाकार कौन है, मया, कब ही बढ़ेगी चोटी, पंक्ती के रचनाकार कौन है, ये आपको अब बताना है, ये बहुती सरल सा कोशन है देखना, और यहां पर जो बालमन विज्ञान है, वो आपको इसमें बिखेगा, या यूं कहेंगी, बात सल कब आप भी इसमें रहेगा इन पंक्तियों में आगे लेकिन इतना आपको दिरूब याद रखना है कि ये जो पंक्तियां है ये किस की है शिर्पिष्ण की है मा ये शोदा से ठीक है पूछा जा सकता है ये प्रशन मैया कब हूं बढ़ेंगी चोटी और यहाँ पर देखिए एक बार फिर से वही ऑप्शन है जो हमने पहले रखे थे यानि कि इन्डिरेक्टली आपको ये भी बता जा रहा है कि आपको इन्ही रचना कारों को पढ़ना है और इनकी पंक्तियों को देखना है निशा ने सबसे पहले किया अनन्या और फूजा बहुत अच्छे हां हिंट मैंने दे दिया था कि बालमनों की यान या वाद्चल भावाली पंक्तियां तो सूर्दास की पंक्तियां इनको देखी रएक बात जरूर ठीक है अगला प्रशन है शुक्लन ने अग्रदास की कव तकी तूलना किस कवी से की है वक्तिकाल में आपने इनको पड़ा है और अब देखते हैं कौन-कौन इसको ठीक करते हैं कौन-कौन इसको जो है गलत करते हैं बहुत सारे लोग जो भी जवाब नहीं दे रहे हैं सोच समझ के जवाब दे रहे हैं बात अच्छी है लेकिन आं तो चंपा ललिता अनन्या बहुत अच्छे दिव्या जगतंबा चापांच लोगों नहीं इसको ठीकिया देखना और बहुत सारे लोग जो इसको गलत कर रहे हैं इसकी अग्रदास की कविता की तूलना जो हुई थी यह थी नंद दास के साथ यह ध्यान रखेगा नंद दास क कविता के साथ इसकी तूलना इसने की थी ध्यान रखना है महतपून है यह प्रश्ण ओके नेक्स्ट प्रश्ण आता है हिंदी में भक्त माल परमपरा का सुत्रभात आंख बंद करके आप इसक्ष्ण का अंसर देंगे कोई भी इसमें होता ही नहीं बरतेगा और जिसने गल करेंगे तो फिर बात नहीं बने वर बात नहीं बनी कैसे बने इना इसमें कि भक्त माल परमपरा का सुत्रभात हिंदी में किस से माना जाता है बहुत एजी पॉस्शन है साथे लोग आंसर कीजिए 10-12 लोग अभी भी आंसर नहीं कर रहे हैं देखने इसका लोग आंसर नही मोनिका अंसर कीजिए सारे लोग अंसर करना है आंसर गलत चार लोगों ने किया ओ सबसे पहले इसके बाद लोग भक्तर नामावली ऐसे नहीं चल रहा है ऐसे कैसे नहीं चल रहा है को चलाइए और रुख जाएगा तो फिर क्लास कैसे लगेगी है ना को चलाते रहो ओके यह नावदास की भक्तमाल है और यह तो बिल्कुल शुरुआत में आपने पढ़ा था देखना जब हम इत्यास ग्रंत हो यह जो अधार बु कवियों का परिचा मिलता है वक्तमाल में यह कौन बताएगा मैसेज में टाइप कीजिए और आवास तो आपकी आज आ नहीं रहे हैं तो सिगनल नहीं है चलिए सिगनल के लिए तो मैं आपको कुछ भी नहीं कर सकता सिगनल मेरे पास भी बड़ा मुश्किल से आज कल ठीक जल रहा है नहीं तो वाइफाई भी नहीं चल रहा था ममता कर रहे हैं बिल्कुल सही बात है दो सो भक्त कवियों का परिचे तीन सो चप्य चंदों में ठीक है यह दियान रख लेना है मोस्त इंपॉर्टेंट नाम है आपको आ सकता है यहां से भाशा सरविक्षन बहुत इ बहुत ही असान और जब हम इन्दी भाशा उत्पत्ति और विकास और व्यश्विक भाशाओं के बारे में पढ़ रहे थे देखना उस वक्त हमने इस ग्रंथ के बारे में इस्तार्थ से पढ़ा था और इसको भी अगर गलत करेंगे तो फिर उन लोगों को कुछ तो बोलना पड़े कभी बीना बोले नहीं चले का कम है ना चलिए जल्दी से कीजिए इसको अभी तेरा ही प्रशन हुए है देखना और आदा घंटा हमारा बीच चुका है मुझे लग रहा है ऐसे करके तो हमारे सिर्फ 25 ही प्रशन इसमें उपाएंगे बाकि जो है टेस सेक्षन में ह आपको देने होंगे ठीक है तो वो आपको अप्लोड कर दिया जाएगा उसको उसके बाद देख लेना है लरिता सुशीला मौनिका एंड मीरा जाक्टा बहुत कम लोग इसको ठीक कर रहे है भाशा सरवेक्षन जॉर्ज ग्रियर्सन इजी कॉशन था ये दा आपको पहले बहुत सारे ही मौस्ट हैं मतलब केहने का विपढ़ यह है कि इनको आपको पढ़ना पड़ेगा नेक्स ग्रिक्षन है अमरित की वर्शा कने वाला कभी किसे कहा जाता है ये भी बहुत असां कुशन है इतने असान क्क्रेश्चन आइवा गलत करेंगे तो लізद ओबंगे नहीं उने चाहिए हैं गलत करेंगे बहुत पीछे रहेंगे मैं बार-बार आपको बता रहा हूं देखना और इतने पीछे रह जाएंगे कि आप रेस्ट में करने का मतलब यह होता है कि जब आपको प्रशन उत्री के लिए त्यार किया जाता है तो इसको और क्या कहेंगे प्यूश वर्शिय मेग ये ध्यान लख लेना है प्यूश वर्शिय मेग बाद में अमरित की वर्शा करने वाला कभी अगर बिहारी को बोला तो वो केवल एक ही लेकक ने कहा है वो है रादा चरह गो स्वामी जिनने बिहारी को बोला कि वो अमरित की वर्शा करने वाला कभी रहा है यह व्रशन भी आपको ध्यानक लेना देखना गलत नहीं करना इसको लेकिन सर्वमाने मत अनुसर सभी विद्वानों ने जो है एक मत होकर अगर किसी को बोला कि यह जो है अमरित की वर्शा करने वाले कभी या फिर प्यूश वर्शे मेग हैं तो आपको सिंपल याद मालूम है तो वो इसको बता सकता है अगर भूल गये हैं तो इसको देखिए बहुत यह आसान सा प्रशन है यह सयद इब्राहिम नहीं बता रहे हैं भूल चुके हैं सब कुछ है ऐसा लग ज़ा हूँगे बक्ती का सरप्रत्थम उलेख किस में मिलता है यह आपको बताना है शाबस भक्ती का सरव प्रत्थम उलेख जो है वो किस क्रंथ में मिलता है यह यह जबाश है जो अज़वाश जबाश से जादा लोग आनसर नहीं कर रहे हैं देखना वह देखी रहे हैं नेट्वर्क ला रहे हैं तो अच्छा है अगर सिर्फ देख रहे हैं चुक चाप तो फिर देखते रहे हैं लेकिन क्लिक भी कर लीजिए क्लिक करने का कुछ नहीं जाता है न शावाश नीता नीशा एंड चंपा आज फॉर्म में हैं सारे लोग अच्छा पढ़ रहे हैं इसको इस पहले प्रशन को तो ये था ठीक है पुरानों में जो है वो आपके क्या है जादा उलेको है भक्ति का ये बाद्यान में रखिए नेक्स आता है यहां पर 42 लीला ग्रंथ लिखने वाले जो भक्त कभी है वो कौन रहे हैं ये प्रशन भी मौस्त है चलिए इसको देखते हैं कौन ठीक करता है कौन इसको गलत करेगा 41 लीला ग्रंथ किस ने लिखे थे भक्ति काल में कंचन हैंडेस कर रहे हैं कुछ कहना है तो आप माइक ऑन तो कर नहीं पा रहे हैं आज कर तो पा रहे हैं पर मुझे आवाज नहीं आ रही है आप लोग ऐसा कीजिए कि चैट सेक्शन में बाद में बता देना है अगर कुछ आपको कहना है ठीक है तो यहां पर है आपका 42 लीला ग्रंथ लिखनेवाले जो भक्त का भी वुक्त कभी वह कौन रहे हैं यह आपको बताना है असान प्रशन है, जादा मुश्किल ये नहीं है, ठीक है, इसको बताईए एक बार, 42 लीला ग्रंथ लिखने वाले, शिल्पा, कंचन, जोती, कॉर्शल और पूजा, बहुत अच्छे, बाकी 10 लोग इसको गलग कर रहे हैं, धुरुबदास ने लिखाता दिखना, और इसके ग ये ध्यान रहे, कि इन्होंने अपने प्रतिक ग्रंथों में, अंत में क्या जोड़ा है, लीला शब्द जोड़ा है, और इनके ग्रंथों की संक्याती 42, इसलिए बोला गया कि ये 42 लीला ग्रंथ जो है, वो किस ने रचे, ये रचे थे, धुरुबदास ने, धुरुबदा जो है, वो इस संपरदाय के क्या रही है, मुख्यव्याख्याता जो है, वो माने जाते हैं, ये भी मत्तपून प्रशन है, याद रखिएगा, वरी-वरी इंपॉर्टन, ठीक है, चलिए, आगे देखते हैं, कौन सी रचना जो है, वो नंद दास की नहीं है, नंद दास की र नंद दास की रचना नहीं है, कंचन कुछ कहना है, आपने तब से, बता देना इसके बाद, अगर कुछ भी कहना होगा, तो चैट सक्षन में लिख लीजिए, यहाँ पर लिखा है, कौन सी रचना नंद दास की है, दिव्या, एक आंसर ठीक आया है, बाकी लोगों ने इसमें कर दिया, सब लोगों ने गलत कर दिया, इसको एक ही आंसर ठीक हो है, ध्यान मंजरी नहीं थी, राम ध्यान मंजरी भी नहीं थी, देखिए इसकी मंजरी शीर्षक की रचनाय तो रही है, यह मनाश्टक भी नहीं कि इसकी जो मनजरी खीर्श्चप कि 5 रचनाएं हैं सभसे पहले रूप मजरी फिर जो है रस मंजरी फिर विरह मंजरी फिर जो है एक और रही रस रूप मंजरी अनेकार्थ मंजरी थिक ए पूजा आपने गलत बोला पहले हमने अच्छा अच्छा गलत बोल दिया तो फेर उसमें कुछ नहीं हो सकता कौन सी रचना नंद दासकी है अच्छा आप भी पढ़िए सासात में इसको है ना सासात में आप लोग भी पढ़िए कितनी हो गई रस रूप वीरह है और एक और थ अगर किसी को पता है तो बता दे मान मंजरी यह पांच इनकी मंजरी शीर्चकी रही है मुझे सुनाई नहीं दे रहा आज आप लोगों की आवाज देखना पता नहीं आज आप लोगों की साउंड मेरे तक नहीं पहुंच लिए ठीक है तो अभी फिलाल ऐसे कीजिए तो यह रही इसकी इसकी जो श्रेश रचना है देखना वो है रास पंचाद्याई और भंवरगीत यह दो रचना इसकी मोस्ट इंपॉटन्ट है इनको आपको डेफिनेटली याद अखता है मेरी ठीकार यह तो उत्मा काफी है चलिए यह आनी चाहिए बाकि आप लोगों तो आप लोगों के पास तो ऑप्षिन है कि आप जो है लिख के भी कर सकते हैं ठीक है अगला प्रशन है कि संपरदायका से धांत जो है भेदा भेदवाद है यह आपको पता होने चाहिए और यह बिलकुल बेसिक चीज़ें रेखना से अधांतों से संबंदित जो चीज़ें रही है यह आपको बिलकुल क्लेर्टी के साथ याद होनी चाहिए बेदा भेदवाद ठीक है या फिर इसको द्वैता द्वैत भब भी बोला गया अब आसान हो जाएगा आज मिल गया है तो देखी भक्तिकाल के आपके लगोग 2-6 अप्शन तो यहीं पर होगे 200 परशनों के चार-चार option हैं उनमें से अगर दो-दो के भी आप सही तरीके से देखते हैं तो उपके बारे में तो आपके पास लगवग लगवग इतने ही प्रशन और बन जाएंगे और आपको लगवग चार-पांसो कोशन आपके बनेंगे देखना सिर्फ और सिर्फ वक्तिकाल से ही तो इसलिए जो भी यहाँ पर ऑप्शन से और प्रशन बनने के गुंजाईश है उसको अच्छे से देखिए शिल्पा ने सबसे पहले दिया तीन सेकिंड जो है 0.5 सेकिंड में इस कांसर की रहा ठीक है तो भेदा भेदवाद ये रहा आपका निम्बारक संपरदाय में वल्लब संपरदाय के अंतरगत आता है आपका कौन सा शुद्धा दुयत्वाद ठीक है और चतन्य संपरदाय के अंतरगत ये तो निम्बारक का ही अगला पार्ट मान जाता देखना ये याद रखि कुम्भन दास को फत्यपूर सीक्री किस शासक ने बुलाया था बहुत ही इजी कॉश्चन इतना आसान प्रशन कहा मिलते हैं देखे कितने आसान प्रशन बनाए मैं आपके लिए कुम्भन को कहा सीक्री सो काम आवत जावत उपर नहीं या टूटी बिसरी गयो हरी ना वर्ल फेमस पंग्टी है यह तो बहुत बार पूछते हैं इसको इसको देखी आप कि किसने इसको जो है फत्यपूर सीक्री बुलाय था और इस शासट के लिए इसने यह पंग्टियां कहीं चार लोगों का नेटवर्क अभी भी नहीं आया बाकियों ने आंसर दे दिया अच्छी बात है शिल्पा निशा एंड सोहन बहुत अच्छे जल्दी दे दिया आप लोगों ने जवाब और यहां पर लगबग आठ लोग अभी भी इसको गलत कर रहे हैं ऐसा क्यों कर रहे हैं बहुत गलत बात है यह तो अच्छापी कवियों में यह तो बेसिक चीज़े हैं यूट्यूब में भी बहुत बार इनको बता चुका हूं मैं यू को याद रखना ओके चलिए आगे देखते हैं अब ममता भी कुछ कहना चारे हैं पर आप माई कोन कर तो रहे हैं अभी तो मुझे सुनाई नहीं दे रहा है शायद रिकॉर्डिड में आप लोगों की आवाज आ जाए तो अच्छी बात है अगर रिकॉर्डिड में भी नही प्रशन तो असान है तुल्सी चरित के रचाईता कौन है इसी क्वर्शन इतना असान प्रशन फिर से देखिए वालत असान क्वर्शन है एक बार इसको कीजिए तुल्सी चरित के लेखक कौन है तुल्सी चरित तुल्सी चरित तुल्सी चरित को जानने के लिए एक है तुल्सी चरित और एक है मूल गुसाई चरित ये दो रचनाएं बड़ी प्रसिद रचनाएं माने जाती हैं जब भी हम तुल्सी दास का जीवन परीचे जानते हैं तो इन दो ग्रंथों का सहारा जो गलत कर रहे हैं इसका आंसर देखना और इतनी वड़ी गलतियां अगर आप करेंगे तो फिर पता नहीं चलेगा मम तक कर रहे हैं कि क्वेश्चन शो नहीं हो रहे हैं रीजोन करके देखिए आपको उसके बाद जो है वो शो हो जाएंगे शिल्पा निता सोहन अनन्या बहुत चाहित है ठीक है यह है आपका रगुवर्दास ऑप्शन नमबर डी इसकी थी तुलसी चाहित इनको ध्यान रख लेना है ठीक है चलिए अगरा प्रशन देखते हैं पदमाबद के किस भाग को आलोचकों ने कालपनिक माना है जो पदमाबद का कौन सब भाग है देखना इस देखते हैं कितने लोग इसको ठीक करेंगे कितने लोग इसको गलत करेंगे पदमाबद मलिक मुहमद जाईसी बीस वर्षिस की रचना में लग गए थे 1520 से लिखना स्टार्ट किया 1540 में इसको समाप्त किया ठीक है और एक चीज़ और ध्यान रख लेना कि जो मलिक देखना वो पदमावत से पहले की है लेकिन हम आज के समय में मदमालती को 1545 की ही रचना मानते हैं तो पदमावत अवधी का श्रिष्ट कावे और सबसे बड़ा प्रतीकाप्नुत महा कावे हैं यह चीज़ा आप याद रखें यहां पर साथ लोगों ने गलत किया इसको नीश करद भार्द को माना जाता है कि यह थोड़ा सा इतिहासिक है यह ध्यान लगत लेना है यह मत्तपून बात हैं इसके बारे में देखना कई बार यह प्रश्ण आता है प्रतीक योजना आप सब लोगों को पता होने चाहिए जासे पहले आपको बताया कि यह प्रतीक आत्मत म आइसी रहे हैं उनकी प्रसिद्धी का अधार गरंद कौन सा रहा है तो यह भी यह होगा ठीक है यहां रखेगा इसको और इसके जो खंड है वो कितने हैं वह भी याद रख लेना है पदमवत में अध्यायों को क्या नाम दिया गया है यह भी प्रश्ण पूछा जा सकता है तो इन सब रश्णों के लिए आपको बिल्कुल चुस्त चौकनना और तेना तेहना पड़ेगा हमेशा ठीक है रस रतन किसकी रचना है यह भी अवधी की ही रचना है देखना निर्गुण संथ कावेधारा की रचना है रस रतन इसको आप एक बार देखेगा कौन है इसके लिखक प्रस रतन मतपून हैं ये कृतियां जितने भी मैंने आपको पहले ही बता दिया था सूफी प्रेमा ख्यानक कावे को पढ़ने के लिए आपको क्या करना है आपको सिंपल सा जानना है इसमें जो आपके पांडे ये पांडे वाली बूक क्या देखना उसमें एक ही पेज में सारी के सूफी प्रेमा ख्यानक का रचना है दी हुई है उनको पढ़िए वहीं से आपके सारे के सारे नाम जो है वहासानी से निकल जाएंगे अन्य नाम जो बचते हैं चिक पुट उनको भी सासात में देखिए और आपको यह लिख्वाए हुए हैं सारे के सारे ऐसा नहीं है कि लिख्वाए नहीं थे ठीक है सारी चीज़ें बताइए देखना अब भी जो गलत करेगा फिर वो जो है वो गलत ही कर देगा निता, पूजा, अनन्या, निशा, सरोज, सुमन, रोशना और कंचना केवल आप लोग ने ठीक है बाकी लोग इसको गलत कर रहे हैं नरायन दास्किती चिताई वारता एकी तरफ बहुत साई लोग गहें देखना चिताई वारता नामा के ग्रंत इसका लिखा ग्रंत है ठीक है यह रचना थी पूखर कवी की रचना ठीक है यह द्यान रख लेना आपको पूखर कवी की है रतन इसके लाबा कासिम शा यह बहुत महत्तपूर नाम है इसको भी आपको देखना है अचाले रामचन दे शुकर ने जो है इसकी अलोजना की इसने बोला कि यह अच्छे ग्रं मानस का रचना वर्ष जो है वो क्या है चलिए इसको देखते हैं बहुत ही इसी क्वेशन है देखना राम चलित मानस से समंदित भी आपको पता होना चाहिए शाबाज बहुत अच्छे शाबाज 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 इस में सबसे जादा लोग ने अंसर किया और सबने गरत किया है अश्याद ही यहाथ यह ने किया जर्शे कर रहें रूचिन कंचन चलिए उन्न ना ने भीा प्रशन लिखते हैं पढ़ते हैंना पढ़ते हैं, उसमें शुरुवात में एक इंस्ट्रक्शन दी रहती है, सभी प्रशन अनिवारे हैं, कृप्या ध्यान पूरवकर पढ़ें, तो आपको यहाँ पर देखना था कि इसका रशना वर्ष क्या है, यह तो प्रशन बिल्कुल ठीक है, प्रशन में नहीं था, लेकि वो इस्वी सन है, इस्वी सन को अगर हम तबदील करेंगे किस में, अगर हम इसको तबदील करेंगे आपके, विक्रमी संबत में, तो यह हो जाएगा 1631, क्योंकि विक्रमी संबत तो आगे चलता है न, और इस्वी सन जो है, वो उसके पीछे आएगा, ठीक है, तो यह ध्या ज्यान रख लेना, important question था, याद रखेगा, last time यहां से प्रशन पूछा गया था, कि रामचरित मानस को लिखने में जो है, वो कितना समय लगा है, ठीक है, तो इसके लिए दो वर्श, 7 महीने, और 11 दिन का जो समय था, 11 दिन, या 16 दिन, ऐस ता कुछ है न, उसको देखेगा, ये बाला, पद्मावत में शरद्धा जो है, वो किसकी प्रतीक है, मैंने पहले बिताया न, कि प्रतीक योजना जो है, ये प्र похож महादपूर्हे, और हिंदी साहिता के में सबसे बड़ा जो प्रतीकात्मक, ग्रन्थगर किसी को माना जाता है रेखना, या प्रतीकात्मक महा कावेज इसको माना जाता है वो कौन है वो है आपका पत्मवत ही ठीक है तो इसको देखी आप एक बार कि पत्मवत में जो है श्रद्धा का प्रतीक कौन है श्रद्धा का प्रतीक यह रहा आपके सामने लाइव पोल और देखते हैं कितने लोग इसको ठीक करेंगे शाबाज बहुत अच्छे बहुत जल्दी आंतर कर लिया इसका सब लोगों ने I think इसकी प्रतिकी योजना को तो सारे ही लोग पढ़के जो है आए गए ठीक है अलोजको ने इसके बारे में क्या कहा ये चीज़े भी आपको पता होनी चीज़े देखना कि जो आपका पदमाबत है इसके संदर्ब में कुछ लेकक भी रहे हैं जिसने इनको बोला था इस गरंत के बारे में कुछ कुछ चीज़ें वो आपको देखना है ठीक है एक बार उसको देखिए यहाँ पर शिल्पा और सोहन ने सबसे पहले आंसर किया है नीता भी आज जो है वो ठीक ठाक पार में है अच्छा खेल रहे है एन्या है बहुत अच्छे और चिंटा का वीशाए क्यसे कह सकते हैं यह ईए नागमति दुनिया धंडा का प्रतीं कि तुनियादार्य के प्रतीक है वद्माबती श्रण स्रण WOR कि है प्रम अकम का क् और यहीं से याद रख लेना रतन सेन जो है वो आत्म का प्रतीक है आत्म प्रमात्म से ही मिलना चाहती है हमेशा ठीक है यही है आपका सूफी प्रिमाख्यानक कावे जो नाइका प्रधान कावे है ठीक है नाइका ही यहाँ पर क्या है स्त्री रूप में ही जो है क्या क्या गय यह प्रश्ण भी रखा हुआ था पीचे वहीं से आपको जानना था च्पश्थ राजा रतनसेन हीरामन्त तोटा जो है यह सुवा्ची को बोलते हैं देखना यह क्या है आपका इसमें गुरू का प्रतीक है यह इसमें और कौन बचता है अलाव दिन खिल जी किसका प्रतीच है? सेतान खिल जी जो है शाबाश बताई ताई स्थर्माया का शेतान नहीं है सोहन कहा रहे हैं कि शेतान शेतान का प्रतीच जो है वो है रागव जेतन ठीक है? रागव जेतन जो है ये शयतान के प्रतीक है, तीक है, ये धियनलगे रहा है. ओके, ये होगी, इसकी प्रतीक ही हो, जना, सीहलदीप किसका प्रतीक है? ये भी तो है, इसमें एक question, सीहलदीप, श्री लंका है, वो किसका प्रतीक है? शरीर आप लोगों की आवाज नहीं आ रही आज फिर देखा है क्या यह होगा ग्रिदय का प्रती का यह ठीक है यह यह रख लेना यह पहुत जरूरी है इसको देखना और इसको लेकर के पदमाबत में एक पूरा का पूरा इसने दुआ एक दुआ चुपाई भी रखी है इसन संतों में शामिल महिला या महिलाएं कौन है चलिए इसको बता दीजी एक बार इसका अंसर क्या होगा निर्गुन संतों में शामिल महिला या महिलाएं शाबा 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 श शावाज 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 आथिर परशन है और इसमें कोशिश कीजिएगा कि सारे लोग करें और इसको अच्छा करें सही करें गलत मत करें यह थोड़ा सा सोच में पढ़ने वाला क्वर्शन है इसमें तो एक फल के लिए हम भी सोच में डूब गए थे शिल्पा, जगदंबा, सुमन, जियोती, कौशल, दिप्या, सोहन, एंसुशिला बहुत बढ़िया साथ लोग ठी कर रहे हैं पांचा, नौ, एक, दस, दस लोगों ने इसको गलत कर दिया बहुत साथ लोग बोल रहे हैं कि वही सभी हैं, नहीं, पदमवती जो रही ये थी रामकवी, सगुन भक्ती, ठीक है, रामकाव, सगुन भक्त, ठीक है, इसको याउ रख लेना, और सहजोबाई जो है, ये इसमें सही था, सहजोबाई और दयाबाई, ये दो नाम रहे जिन्होंने शिक्षा ली थी, और यहाँ पर राविया जो है, ये थी, थी तो ये निर्गुन, लेकिन याँ पर लिखा हूए, देखिए, संत लिखा हूए, ये थी सूफी, जो राविया थी, ये सूफी थी, ठीक है, ये दियान रख लेना, सूफी महिला, याद रखेगा, और आगे आप मापने जो पड़े से देखना जो सिध्य साही ख कए उसमें चार नाम थे ठीक है तो जो सिधों में योगी निया थी वो चार थी वो भी आपको या रख रृख लेना टीक ए लक्षमी के कांद में मणी ठीक है ऐसे तनव लक्षमी करा कान से कनकलपा मैंसे मेखलपा ठीक है मनी से मनी बद्रा ऐसे करके ठीक है अच्छा यह कह लिख रहे हैं निशा लिख रहे हैं कि जल्दी से हो गया चली कोई बात नहीं जल्दी नहीं करनी है अराम से कीजिए और आप समझ गए होंगे इस प्र यह थे आज के 25 क्वेश्चन बाकी 75 क्वेश्चन जो हैं लेकिन उसमें यह तीछे के 25 भी रहेंगे पुरे के पुरे रहेंगे यह सारे के सारे क्वेश्चन देखना उनको आपके सक्ष्चन में करना कल शाम पर पर दो